बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is forensic medicine. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम जो toxicology के स्पेसिफिकली जनरल toxicology के पास्ट SEQs को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और इनकी जो डिस्कशन होगी वो parikh बेस्ड होगी और ये ERC based होगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, लेकिन वीडियो को भी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना, वीडियो को भी लाइक कर लेना। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जनरल toxicology का UQ को। तो यहाँ पर सेक्शन वाइज SEQs दिए हुए हैं। सबसे पहला है टाइप्स ऑफ toxicology के अंदर, फिर क्लासिफिकेशन ऑफ पॉइजन के अंदर है, फिर टॉक्सिसिटी ऑफ पॉइजन के अंदर है, फिर लीगल ड्यूटीज़ वाले में से है, फिर जनरल ट्रीटमेंट वाले में से है, फिर गैस्ट्रिक लैवेज है और एंटीडोट है। और आप ये बात देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन एंटीडोट से आए हुए हैं, दूसरे नंबर पर गैस्ट्रिक लैवेज है और तीसरे नंबर पर टॉक्सिसिटी ऑफ पॉइजन है। तो इन तीन टॉपिक्स को आपने अच्छे तरीके से तैयार करना है क्योंकि इन्हीं में से ही ज़्यादातर पास पेपर में से सवाल आते होते हैं। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। What are the various type of toxicology and the forensic toxicology. तो यहाँ पे पहले वेरियस फॉर्म्स ऑफ toxicology लिखा हुआ है और फिर फोरेंसिक toxicology को एक्सप्लेन किया हुआ है। पहले हम यहाँ से देख लेते हैं कि ब्रांचेज ऑफ toxicology क्या होती है। फोरेंसिक के अंदर मेडिको लीगल केसेस को देखते हैं, क्लिनिकल के अंदर स्पेसिफिक डिजीज को देखते हैं, ऑक्यूपेशनल है जिसके अंदर वर्क प्लेस को देखते हैं, इन्वायरमेंटल के अंदर इकोसिस्टम है, वेटरनरी के अंदर एनिमल्स के ऊपर इफेक्ट देखते हैं, इनहेलेशन के अंदर टॉक्सिक फ्यूम्स और गैसेस को स्टडी करते हैं, पायरोटॉक्सिकोलॉजी है, बायोकेमिकल है, जेनेटिक है, टॉक्सिनोलॉजी है, बिहेवियर है, फाइटोटॉक्सिकोलॉजी है, एक्वेटिक होती है और एनालिटिकल होती है। तो ये सारी toxicology की ब्रांचेज होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है वो है फोरेंसिक और medical toxicology, sorry medico legal toxicology. इसके अंदर आप मेडिको लीगल आस्पेक्ट देखते हो, किसी भी पॉइजन के जो हार्मफुल इफेक्ट होते हैं उसके मेडिको लीगल आस्पेक्ट को डिस्कस करते हो on the human being. Okay, ठीक है। अब हम यहाँ से थोड़ा बहुत देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है toxicology के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर पहले toxicology की डेफिनेशन लिखी हुई है कि toxicology क्या होती है। इसके अंदर आप किसी भी सब्सटेंस की टॉक्सिक इफेक्ट को देखते हो बॉडी के अंदर, चाहे आप किसी भी रूट से आपने एडमिनिस्टर किया। फिर पॉइजन ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए डिलीटीरियस होते हैं, इंजीरियस होते हैं, डिजीज, डिफॉर्मिटी, इन्फर्मिटी, इलनेस, डेथ वगैरह करवा देते हैं। फिर toxicology को डिफाइन करते हैं। toxicology के अंदर आप पॉइजन को स्टडी करते हो, स्पेसिफिकली इनके सोर्स को देखते हो, उनकी प्रॉपर्टीज़ को देखते हो, उनके मोड ऑफ एक्शन को देखते हो, सिम्टम को देखते हो, फैटल डोज को देखते हो, फैटल पीरियड को देखते हो, ट्रीटमेंट को देखते हो, मेथड्स ऑफ the detection को पढ़ते हैं। ये सारे जो हेडिंग्स हम सारे कवर करते हैं। पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन वाला भी आप पढ़ते होते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद पॉइजन को डिफाइन किया हुआ है कि पॉइजन ऐसा सब्सटेंस होता है जब इसको एडमिनिस्टर करते हैं, चाहे इनहेल्ड फॉर्म में, चाहे इंजेस्टेड फॉर्म में, जिस मर्जी रूट के फॉर्म में, तो हमारी बॉडी के ऊपर डिलीटीरियस इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। अब लॉ के अंदर ये इस तरह से डिफाइन किया हुआ है मेडिसिन और पॉइजन के दरमियान कि कोई ऐसी ड्रग होती है जो अगर हम इंटेंशन देती है किसी की लाइफ को सेव करने के लिए तब वो बन जाती है मेडिसिन, लेकिन अगर हमारी इंटेंशन किसी को नुकसान पहुंचाने की होती है तो वो बन जाता है पॉइजन। या मेडिकल के केस के अंदर अगर हम इसको ज़्यादा क्वांटिटी में देते हैं किसी भी ड्रग को तो वो पॉइजन बन जाती है, लेकिन अगर स्मॉल क्वांटिटी में देते हैं तो वो मेडिसिन बन जाती है। फिर इसके बाद टॉक्सिनोलॉजी या टॉक्सिनोलॉजी के अंदर आप पॉइजन जो टॉक्सिन्स होते हैं <coughs> सॉरी प्लांट्स, एनिमल्स, बैक्टीरिया, फंजाई, इनके टॉक्सिन्स को स्टडी करते हैं, ठीक है, ओके। तो ये आ जाएगा। वैसे यहाँ पर जो toxicology की मजीद ब्रांचेस नहीं लिखी हुई, तो toxicology की ब्रांचेस आप यहाँ से कवर कर लेना। फॉरेंसिक है, ऑक्यूपेशनल है, वेटरनरी है, पायरोटॉक्सिकोलॉजी है, जेनेटिक है, बिहेवियर होती है, एक्वेटिक होती है, क्लिनिकल होती है, इन्वायरमेंटल होती है, इनहेलेशन होती है, बायोकेमिकल होती है, टॉक्सिनोलॉजी होती है जिसमें आप टॉक्सिन्स को स्टडी करते हो, फाइटोटॉक्सिकोलॉजी, toxicology और एनालिटिकल toxicology होती है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाते हैं, classify poison acting on nervous system with examples, ठीक है, ओके। तो पॉइजन्स जो नर्वस सिस्टम पर जाके काम करते हैं उनको क्लासीफाई करना है। अब यहाँ पे पॉइजन की क्लासिफिकेशन लिखी हुई है, लेकिन इससे भी ज़्यादा अच्छी क्लासिफिकेशन यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। तो on the basis of their mode of action, तो कुछ पॉइजन्स होते हैं कॉरोसिव्स होते हैं, कुछ इरिटेंट होते हैं, कुछ न्यूरोटिक होते हैं, कुछ कार्डिक होते हैं, कुछ एस्फिक्सिएंट होते हैं, यानी कॉरोसिव्स हैं, इरिटेंट है, सिस्टमिक पॉइजन है और कुछ मिसलेनियस होते हैं। तो उसका निमोनिक है सिन काम, सी से कॉरोसिव, आई से इरिटेंट, एन से न्यूरोटिक, ठीक है, सिन, सी से फिर कार्डिक पॉइजन, ए से एस्फिक्सिएंट और एम से मिसलेनियस होते हैं। कॉरोसिव्स के अंदर स्ट्रॉन्ग एसिड आते हैं, स्ट्रॉन्ग अल्कलीज आते हैं और मेटालिक साल्ट आते हैं। तो स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, इसको भी मजीद तीन में डिवाइड कर देते हैं, मिनरल एसिड, ऑर्गेनिक एसिड और वेजिटेबल एसिड। तो जो मिनरल एसिड के अंदर H two S O four है, नाइट्रिक एसिड है और सल्फ्यूरिक एसिड आ जाती है, एच सी एल आ जाता है। ऑर्गेनिक के अंदर ऑक्सैलिक एसिड है, एसिटिक एसिड है, कार्बोलिक एसिड है, जबकि वेजिटेबल एसिड के अंदर हाइड्रोजन सियानाइड आ जाता है। स्ट्रॉन्ग अल्कलीज के अंदर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम कार्बोनेट है, अमोनियम कार्बोनेट है। मेटालिक साल्ट के अंदर जिंक क्लोराइड है, आयरन क्लोराइड है, ये भी कॉरोसिव्स वाली कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। इसके बाद है इरिटेंट। इरिटेंट के अंदर इनऑर्गेनिक के अंदर मेटल्स मेटल्स आते हैं, मेटल्स के अंदर आर्सेनिक है, ठीक है, एंटीमनी होता है, मरकरी है, कॉपर है, लेड है, जबकि नॉन मेटालिक के अंदर क्लो, क्लोरीन, ब्रोमीन, फास्फोरस और आयोडीन। लेकिन ज़्यादा हमने फास्फोरस को पढ़ना है और ऊपर हमने आर्सेनिक और मरकरी को पढ़ना है। ऑर्गेनिक के अंदर कुछ प्लांट बेस्ड होते हैं, कुछ एनिमल बेस्ड होते हैं। प्लांट के अंदर कैस्टर ऑयल है, एब्रस है, कैनाबस इंडिका है, ठीक है। इसके बाद एनिमल के अंदर स्नेक्स पॉइजन्स आ जाते हैं, स्नेक्स है और स्कॉर्पियंस आ जाती है। मैकेनिकल के अंदर ग्लास पॉइजन्स आ जाती है, नेल्स है, हेयर है। फिर इसके बाद आते हैं सी एन एस वाले। तो ये वाला चीज़ पूछा गया था न्यूरोटिक वाले। जो न्यूरोटिक वाले होते हैं इसको दो में डिवाइड करते हैं, तीन में डिवाइड करते हैं, सेरिब्रल पॉइजन और स्पाइनल पॉइजन। सेरिब्रल और स्पाइनल को मिला के सी एन एस बोलते हैं, पेरिफेरल को मिला के पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। जो पेरिफेरी पर जाके पॉइजन काम करते हैं उसमें बॉटुलिनम है और ट्यूबोकुरारिन है, जबकि सी एन एस पे काम करने वाले सेरिब्रल और स्पाइनल पॉइजन होते हैं। स्पाइनल के अंदर स्ट्राइचनिन है, जबकि सेरिब्रल के अंदर सोमनीफेरस के अंदर ओपियम मॉर्फिन आता है। इनएब्रिएंट के अंदर जो एक साइड एक्साइटमेंट और डिप्रेशन करवाते हैं उसमें अल्कोहल से हिप्नोटिक्स आती है। डिलीरियंट के अंदर सी सी डी है, कैनाबस इंडिका, कोकेन और आ जाता है धतूरा। ठीक हो गया, तो ये चीज़ें आ जाएगा। इसके बाद है enlist the different type of poison according to the Keith Simpson classification. तो ये सारी कीथ सिम्पसन क्लासिफिकेशन है, इसी के बेस पर इन्होंने सॉरी वैसे ये है केथ सिम्पसन क्लासिफिकेशन तो केथ सिम्पसन क्लासिफिकेशन है तो इसमें करोसिव्स है इरिटेंट होती है, ठीक है, ये सब चीज़ें हैं, बस उसको तोड़ के लिख दिया है। मेडिकल लीगल क्लासिफिकेशन को भी देख लो on the basis of their intensity human action और एनिमल एक्शन इंटेंसिटी की बेस पर हम इनको चार में डिवाइड करते हैं acute sub acute chronic fulminant जबकि ह्यूमन के अंदर suicidal homicidal stupefying poison accidental poison और अबॉर्टिफेसेंट आते हैं। एनिमल के अंदर एक्सीडेंटल है, जिसमें लिन सीड है और इंटेंशनल के अंदर आर्सेनिक आ जाती है। ओके अगर हम यहाँ से देखते हैं तो फिर यहाँ पर क्रॉसिव्स है तो क्रॉसिव पॉइजन ऐसा सब्सटेंस जो हाईली एक्टिव इरिटेंट होता है, जो इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस करने के साथ टिश्यू के अल्सरेशन भी करवा देता है तो उसको क्रॉसिव बोलते हैं। यानी इन्फ्लेम हाईली एक्टिव इरिटेंट होते हैं corrosives inflammation plus local ulceration है। अब इसके अंदर स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग अल्कलीज है मिनरल एसिड में सल्फ्यूरिक एसिड है नाइट्रिक एसिड है हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और ऑर्गेनिक एसिड में कार्बोलिक एसिड ऑक्सैलिक एसिड है सैलिसाइलिक एसिड है वेजिटेबल एसिड के अंदर हाइड्रोसियानिक एसिड है कंसनट्रेटेड अल्कलीज के अंदर caustic soda caustic potash ammonium sodium potassium के कार्बोनेट्स होते हैं। इरिटेंट वाले क्या करते हैं? इरिटेंट वाले ये एब्डोमन के अंदर पेन वगैरह करवा देते हैं वॉमिटिंग है और डायरिया जिसको पर्गिंग वगैरह कहते हैं, ठीक है? तो वॉमिटिंग डायरिया और पेन वगैरह करवा देते हैं। इनके जो पोस्टमार्टम अपीयरेंस होती है नेकेड आई से हाईली विजिबल होती है। ये जीआईटी की अल्सरेशन करवाते हैं या रेडनेस करवा सकते हैं। इसमें इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक और मैकेनिकल सब्सटेंस है। मैकेनिकल के अंदर आपको पहले बता चुका हूँ कि मैकेनिकल में पाउडर्ड ग्लासेस आ जाते हैं चॉप्ड हेयर है ड्राइड स्पॉन्ज है या डायमंड डस्ट होती है तो ये मैकेनिकल कैटेगरी में आ जाती है। ओके जबकि ऑर्गेनिक के अंदर वेजिटेबल और एनिमल पॉइजन है। वेजिटेबल के अंदर कैस्टर सीड है, ठीक है, क्रोटोन है, एब्रस प्रिकॉट्रियस है, एर्गट है, कैप्सिकम है, सेमिकार्पस एनाकार्डियम होती है जिसको मार्किंग नट बोलते हैं, क्लोट्रोपिस को मादर बोलते हैं, ठीक है, और इसके बाद चित्रा है, प्लम्बिगो जिलानिका। इनऑर्गेनिक के अंदर मेटल्स और नॉन नॉन मेटल्स आते हैं। नॉन मेटल के अंदर क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, हेलोजन आ जाती है, फास्फोरस आ जाता है। फास्फोरस को आपने पढ़ना है, जबकि मेटालिक के अंदर आर्सेनिक है, एंटीमनी है, मरकरी है, ठीक है, जिंक, मैंगनीज, बेरियम वगैरह ये सब चीज़ें आ जाती है, ठीक है। तो ये तो क्लासिफिकेशन आपको मैंने बता दिया। कुछ न्यूरोटिक्स पॉइजन आगे बताए हुए फिर सेरिब्रल स्पाइनल ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ। कार्डिक के अंदर डिजिटालिस है, ओलियंडर है, एकोनाइट है, निकोटीन है, जबकि एस्फिक्सिएंट के अंदर carbon monoxide, carbon dioxide, sewer gases और वार गैसेस आ जाती है। मिसलेनियस के अंदर डिफरेंट कैटेगरी की आ जाती है, लाइक एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक एस्पिरिन है, एंटी हिस्टामिन वाली ड्रग आ जाती है, ट्रैंक्विलाइजर्स है, एंटी डिप्रेसेंट्स होती है, टीसीए है, हेलोसिनोजन होती है, एलएसडी आती है इसमें, और कुछ स्ट्रीट ड्रग्स होती है और डिजाइनर ड्रग्स होती है। ओके, तो ये वाला आपने क्वेश्चन नंबर 36.4 इसको अच्छे तरीके से तैयार करना है। ओके, और फिर इससे पहले आपने क्वेश्चन 36.1 जिसके अंदर toxicology, टॉक्सिनोलॉजी और पॉइजन की लीगल और मेडिकल डेफिनेशन बताई हुई है। ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्लासीफाई पॉइजन क्रॉसिव्स, ये सारे क्वेश्चन तो यहाँ पे कवर हो जाती है।
इसके बाद है टॉक्सिसिटी ऑफ पॉइजन होती है कि वो कौन से फाइव फैक्टर्स होते हैं जो पॉइजन के एक्शन को मॉडिफाई करते हैं। पहले मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। पहला है फॉर्म ऑफ पॉइजन, कि पॉइजन की फॉर्म क्या है। फॉर्म तीन तरह की हो सकती है, फिजिकल, केमिकल और मैकेनिकल होती है। फिर इसके बाद मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है। मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन इनके ऑर्डर को देखते हैं, इनके रफ एस्टिमेट को देखते हैं। फिर तीसरा आता है हमारी बॉडी की कंडीशन क्या है। कंडीशन के अंदर age, state of health, sleep and intoxication है, स्टोमक की कंडीशन क्या है, रूट ऑफ एलिमिनेशन क्या है, डोज इफेक्ट क्या है, ठीक है। और चौथा डोज और क्वांटिटी होती है। असल में इन्होंने ना पाँच छः को मिला के चार बना दिया है। तो चार कौन कौन से है? फॉर्म है, क्वांटिटी, मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है, क्वांटिटी या डोज है, फिर इसके बाद कंडीशन ऑफ द बॉडी आ जाती है, ठीक है। अब हम यहाँ से देख लेते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, तो वो कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो टॉक्सिन्स के एक्शन को मॉडिफाई करती है। ओके, यस, ये है। तो यहाँ पर भी चार ही लिखे हुए हैं। डोज जो हमने सबसे लास्ट में पढ़ा था, डोज और क्वांटिटी है। फिर इसके बाद फॉर्म ऑफ पॉइजन है, physical, chemical, mechanical. Method of administration क्या है कि गैशियस फॉर्म में, इंट्रावेनस रूट है, इंट्रामस्कुलर है। और लास्ट है कंडीशन ऑफ द बॉडी कि एज क्या है, हेल्थ की स्टेट क्या है, स्लीप के अंदर था या नहीं था, स्टोमक की कंडीशन क्या है, रूट ऑफ एलिमिनेशन क्या है, डोज के इफेक्ट क्या है, इडियोसिंक्रेसी क्या है, एलर्जी क्या है, हैबिट है, सिनर्जिज्म है, ठीक है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डोज से। जनरली कहा जाए कि जो स्मॉल डोज होती है वो थेरापेटिक एक्शन प्रोड्यूस करती है, लेकिन जैसे जैसे डोज को बढ़ाते हैं तो वैसे ही टॉक्सिक इफेक्ट देखने को मिलता है। यानी जितना ज़्यादा डोज बढ़ाएगी उतना टॉक्सिक इफेक्ट ज़्यादा होगा। और इसके साथ हम ये भी कहते हैं कि जिन पॉइजन को टॉक्सिक इफेक्ट प्रोड्यूस कराने के लिए थोड़ी कंसंट्रेशन चाहिए होती है तो वो ज़्यादा टॉक्सिक होती है। डैट मीन्स इनके टी डी फिफ्टी कम होता है। अब इसकी एक्सेप्शन लिखी हुई है। पहला है डोज वाली हेडिंग के अंदर, वो है इडियोसिंक्रेसी वाला या इनहेरेंट टॉलरेंस वाला, ठीक है। अनयूजुअल रिस्पॉन्स होता है, ठीक है, किसी भी इंडिविजुअल के अंदर किसी भी पार्टिकुलर ड्रग का अनयूजुअल एबनॉर्मल इनफ्रीक्वेंट रिस्पॉन्स को इडियोसिंक्रेसी बोलते हैं, ठीक है। अब ये मॉर्फिन के केस में देखने को मिलता है, कोकेन है, क्विनीन है, एस्पिरिन है, ठीक है। कुछ लोगों को फूड से भी एलर्जी होती है, लाइक मशरूम है, एग है, मिल्क है और शेल फिश होती है, तो ये इडियोसिंक्रेसी आता है जिसको unusual abnormal infrequent response to drug और food in an individual, like aspirin के एग्जांपल है। इसके बाद है एलर्जी। एलर्जी में भी एलर्जी में पेनिसिलिन आ जाती है, एस्पिरिन की भी एलर्जी होती है कि कुछ लोग एलर्जी होते हैं किसी पार्टिकुलर ड्रग से या पार्टिकुलर मेडिसिन से। फॉर एग्जांपल एस्पिरिन की होती है हाइपर सेंसिटिविटी, आपने पढ़ा था, सेफलोस्पोरिन की होती है, ठीक है, तो पेनिसिलिन की यहाँ पे लिखी हुई है। एलर्जिक हाइपर सेंसिटिविटी होती है as a result of previous administration of a substance, कि पहले हमने कोई सब्सटेंस दिया उसके खिलाफ एलर्जी डेवलप होगी, दूसरी मरतबा दिया तो आपको हाइपर सेंसिटिविटी की मैनिफेस्टेशन देखने को मिलती है। इसके अलावा कुछ प्रोटेक्टिव सीरा होते हैं वो भी एलर्जी के अंदर आ जाते हैं। इसके बाद है हैबिट। ओके, हैबिट। अब habit, habit diminishes the effect of certain poison. Like अगर आप किसी भी पॉइजन को ज़्यादा ले लेते हो, लॉन्ग टर्म लेवल पे लेते हो, छोटी छोटी क्वांटिटी लेते हो लॉन्ग टर्म लेवल के ऊपर, तो वो पॉइजन के इफेक्ट को या ड्रग के इफेक्ट को कम कर देती है, तो उसको बोलते हो टॉलरेंस। अब ये टॉलरेंस अल्कोहल के केस में देखने को मिलती है, ओपियाइड्स है, टोबाको है, इसको एडिक्शन से कंफ्यूज नहीं कर देना, एडिक्शन में तो बार बार लेने की जरूरत पड़ती है। टॉलरेंस के अंदर आप क्या लेते हो, टॉलरेंस के अंदर आप ड्रग की कंसनट्रेशन को बढ़ाना पड़ता है to produce a given effect, या फिर लॉन्ग टर्म लेवल के ऊपर देख, लॉन्ग टर्म लेवल पर जो ड्रग का इफेक्ट होता है या पॉइजन का इफेक्ट होता है वो कम हो जाता है। फिर इसके बाद है साइनर्जिज्म। साइनर्जिज्म होता है ओके, तो साइनर्जिज्म के अंदर दो पॉइजन अगर आप इनको नॉन टॉक्सिक डोजेस के अंदर, यानी वो डोजेस जिसके अंदर ये हमारी बॉडी को नुकसान नहीं पहुंचाते, इन दोनों को मिला देते हो और एक साथ मिलाने की वजह से टॉक्सिक सिम्टम देखने को मिलते हैं, तो ये साइनर्जिज्म की वजह से देखने को मिलते हैं। यानी अगर आप दो पॉइजन को या दो से ज़्यादा पॉइजन को मिलाओगे तो इनके एडिटिव इफेक्ट से भी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिले तो उनको बोलते हैं साइनर्जिज्म, ठीक है। यानी इनका जो फाइनल रिस्पॉन्स होता है वो ज़्यादा बड़ा होता है as compare to sum of their individual action. अगर एडिटिव होगा, अगर इनका फाइनल रिस्पॉन्स इनके इंडिविजुअल एक्शन को मिलाने के बराबर होगा, तो जो साइनर्जिस्टिक होता है अल्कोहल और बारबिचुरेट का लिखा हुआ है। तो डोज और क्वांटिटी के अंदर पहले हमने क्या पढ़ा कि जितनी ज़्यादा डोज बढ़ाएगी उतनी ज़्यादा टॉक्सिटी बढ़ जाती है। फिर हमने कहा कि इसके अंदर कुछ एक्सेप्शंस होती है इस रूल की। पहला इडियोसिंक्रेसी, यानी कुछ लोगों को थोड़ी डोज से भी किसी पार्टिकुलर फूड से एलर्जी होती है। फिर हमने पढ़ा एलर्जी है, फिर हमने हैबिट को पढ़ा, फिर हमने साइनर्जिज्म और एडिटिव इफेक्ट को पढ़ा, ठीक है। फिर हम पढ़ते हैं हम आ, दूसरे इफेक्ट को, लाइक डोज इफेक्ट है। फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे पॉइजन होते हैं जो एमेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, लाइक जैसे ही हमने पॉइजन लिया तो उसके बाद वॉमिटिंग स्टार्ट हो जाती है। इस केस में अगर हम डोज को बढ़ाते हैं तो वायलेंट वॉमिटिंग हो जाती है। जब वायलेंट वॉमिटिंग हो जाती है तो फिर उस डोज का टॉक्सिक इफेक्ट या उस पॉइजन का टॉक्सिक इफेक्ट खत्म हो जाता है। कभी कभार ऐसा होता है कि जो लार्ज डोज होती है वो स्मॉल डोज से डिफरेंटली एक्ट करती है। लाइक जो लार्ज डोज है आर्सेनिक की वो डेथ करवा सकती है बाय शॉक, जो स्मॉल डोज होती है वो जीआईटी की इरिटेशन करवा सकती है, ठीक है। तो डोज इफेक्ट तीन टाइप की है, पहला है एमेसिस, दूसरा इरिटेशन और तीसरा डेथ बाय शॉक, ठीक हो गया। ओके, तो ये डोज इफेक्ट होता है। इसके बाद देख लेते हैं हम क्यूमुलेटिव इफेक्ट। क्यूमुलेटिव इफेक्ट के अंदर क्या लिखा हुआ है कि अगर क्रॉनिक पॉइजनिंग होती है, लाइक आर्सेनिक की है, मरकरी है, लेड है, ये तीनों किस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं? मेटल्स वाली कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। जो डिजिटैलिस है ये कार्डियक पॉइजन है, कार्बन मोनोऑक्साइड एस्फिक्सिएंट है, बारबिचुरेट ये सी एन एस के अंदर वैसे आ जाता है, ठीक है, न्यूरोटिक वाली कैटेगरी में आ सकता है। तो ये पॉइजन ऐसे होती है जो स्लो एलिमिनेटेड होती है और हमारी बॉडी में एकुमुलेट हो सकते हैं। तो इनकी रिपीटेड एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं और बार बार इनको देते हैं थोड़ी क्वांटिटी के अंदर, तो ये क्यूमुलेटिव इफेक्ट के जरिए ज़्यादा क्रॉनिक पॉइजनिंग करवा देते हैं। तो जो मेटल्स होती है आर्सेनिक, लेड और मरकरी, तो मैं अगर आपको रिवाइज करा दूँ तो फिर डोज के अंदर, ठीक है, तो डोज वाले के अंदर सबसे पहले हमने पढ़ा कि जितनी डोज बढ़ाई कितना ज़्यादा टॉक्सिक इफेक्ट बढ़ता है। फिर डोज इफेक्ट था, डोज इफेक्ट के अंदर एमेसिस का आपने पढ़ना है, लार्ज डोज शॉक करवा देती है, स्मॉल डोज जीआईटी की इरिटेशन करवा देती है, इडियोसिंक्रेसी है, एलर्जी है, हैबिट होती है जिसमें टॉलरेंस आपने पढ़ना है, साइनर्जिज्म और एडिटिव इफेक्ट है, क्यूमुलेटिव इफेक्ट है, ठीक है। तो ये पहली हेडिंग हो जाती है एडिटिव डोज वाली हेडिंग है, डोज या क्वांटिटी। इसके बाद है फॉर्म ऑफ पॉइजन होती है। तो फॉर्म ऑफ पॉइजन तीन टाइप के यहाँ पे लिखे हुए हैं, फिजिकल, केमिकल और मैकेनिकल स्टेट होती है। जो गैस और वेपर्स होती है, ठीक है, पहले हम कौन सा पढ़ रहे हैं, फिजिकल स्टेट। तो गैस और वेपर्स होती हैं, इन ये ज़्यादा तेज़ी से काम करते हैं, यानी इनका जो स्पीड रेट ऑफ एक्शन होता है काफ़ी ज़्यादा स्पीडली होता है, रैपिड काम करते हैं। जो फ्लूइड पॉइजन होते हैं वो सॉलिड की निस्बत ज़्यादा तेज़ी से काम करते हैं, यानी सबसे ज़्यादा जो स्पीड ऑफ एक्शन होता है वो गैस और वेपर्स का होता है, फिर लिक्विड्स या फ्लूइड का आता है, फिर सॉलिड का होता है। ठीक हो गया, ओके। और सॉलिड के अंदर भी जो फाइन पाउडर्स होते हैं वो ज़्यादा तेज़ी से काम करते हैं as compare to coarse particle. ठीक हो गया। अब यहाँ पे एक बात लिखी हुई है कि जो पिल, ऐसी पिल होती है जो सिंथेटिकली कोटेड होती है और वो अल्कलाइन कंटेंट में सॉल्युबल हो जाती है, तो इनके एक्शंस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिलेड होती है, यानी जिनकी कोटिंग होती है उनके एक्शन काफ़ी ज़्यादा डिलेड होते हैं। फिर इसके बाद है केमिकल कम्बिनेशन या केमिकल स्टेट। अब जो टॉक्सिक इफेक्ट होती है वो वेरी करते हैं, यानी उनके इफेक्ट को हम वेरी कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं डिफरेंट केमिकल कम्बिनेशन से। फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जब उनको कंबाइन करते हैं तो वो इनर्ट बन जाते हैं, लाइक एसिड को अल्कली के साथ मिलाओ तो वो इनर्ट बन जाता है, स्ट्राइचनिन को टेनिक एसिड के साथ मिलाओ तो वो इनर्ट हो जाता है। स्ट्राइचनिन के साथ जब भी हम जो गैस्ट्रिक लैवेज अगर परफॉर्म करते हैं, केयरफुल परफॉर्म करते हैं, तो उसमें टेनिक एसिड मिलाते हैं। ठीक है, कुछ सब्सटेंस पॉइजनस बन जाते हैं, लाइक लेड को, लेड कार्बोनेट को कॉपर आर्सेनाइट के साथ मिलाए तो वो वैसे वो इनसॉल्युबल होते हैं, लेकिन वो सॉल्युबल हो जाते हैं by hydrochloric acid in the stomach. ठीक हो गया, ओके। यानी जो लेड कार्बोनेट और कॉपर आर्सेनाइट इनको ना मिलाओ, बल्कि इनको जब स्टोमक के अंदर एच सी एल के अंदर अप्लाई करते हैं तो ये अपने पॉइजनस इफेक्ट को करवाना शुरू कर देते हैं। कुछ ऐसे होते हैं लाइक अल्कोहल और बार्बिट्यूरेट, जब नॉन टॉक्सिक डोसेज के अंदर देते हैं तो ये टॉक्सिक इफेक्ट कराना शुरू कर देते हैं ड्यू टू साइनर्जिज्म। तो केमिकल कॉम्बिनेशन के अंदर आपने क्या पढ़ना है, साइनर्जिज्म पढ़ना है, पॉइजनस फॉर्म पढ़नी है और इनर्ट पढ़नी है। ठीक है, इसके बाद है मैकेनिकल कॉम्बिनेशन। मैकेनिकल कॉम्बिनेशन के अंदर लिखा है कि जो किसी भी पॉइजन का एक्शन अल्टर्ड हो सकता है जब उसको मैकेनिकली कंबाइन करते हैं किसी इनर्ट सब्सटेंस के साथ, लाइक अल्कलाइड्स को जब एनिमल चारकोल के साथ ले तो वो सही तरह एक्ट नहीं कर पाते, या जो कोरोसिव एसिड्स होते हैं या कंसनट्रेटेड अल्कलीज होते हैं जब उनको पानी के साथ डाइल्यूट करते हैं तो वो इरिटेंट बन जाते हैं, यानी आपने इनके एक्शंस को अल्टर कर दिया, कोरोसिव से वो इरिटेंट बन जाते हैं जब उनको पानी के साथ मिलाते हैं। ओके, या फिर अल्कलॉइड्स को चारकोल के साथ लेते हैं तब वो क्या हो जाते हैं, वो आ, काम ही नहीं करते। ठीक हो गया, दैट इज़ वाई जब हम लेते हैं ना पाउडर चारकोल लेते हैं, पाउडर चारकोल, पाउडर चारकोल के दो पार्ट, मैग्नीशियम ऑक्साइड का एक पार्ट और टेनिक एसिड का एक पार्ट, तो ये तीनों को मिलाने से यूनिवर्सल एंटीडोट बन जाता है। तो जो पाउडर चारकोल होता है ये अल्कलॉइड को एब्जॉर्ब करने के लिए एमजीओ न्यूट्रलाइज करता है एसिड्स को, जबकि टेनिक एसिड होता है ये मेटल्स को प्रेसिपिटेट करता है। इसके अलावा टेनिक एसिड स्ट्राइसिन में भी लिखा हुआ है, तो मैकेनिकल कॉम्बिनेशन हो जाएगा। इसके बाद है मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होती है। अब पॉइजन बहुत तेज़ी से एक्ट करते हैं जब आप इनको इनहेल करते हैं इन द गैशियस फॉर्म, यानी अगर आप इनको गैशियस फॉर्म में या वेपरस फॉर्म में या इनहेलेशन रूट से देते हैं तब ये तेज़ी से काम करते हैं। फिर इसके बाद अगर आप इनको इंट्रावीनस में देते हैं, फिर इंट्रावीनस की बारी आती है, फिर इसके बाद इंट्रामस्कुलर, फिर इसके बाद सबकुटेनियस और इंट्राडर्मल इंजेक्शन होते हैं। और जब आप इनको स्वैलो करते हो तो इनके जो एक्शंस होते हैं बहुत स्लो स्लो आना शुरू हो जाते हैं। ओके, ठीक हो गया। अगर आप कोई सब्सटेंस इंजेस्ट करते हो जो पार्टली सॉल्युबल है या ये स्टोमक फुल है, अगर स्टोमक फुल है या सब्सटेंस पार्टली सॉल्युबल है तो इस केस में जो एक्शन होता है पॉइजन का वो ज़्यादा स्लो डाउन हो जाता है। स्पेसिफिकली अगर स्टोमक के अंदर फैटी कंटेंट हो तो फिर उसकी जो एब्जॉर्प्शन हो जाती है मजीद स्लो हो जाती है, लेकिन इसकी भी एक्सेप्शन है, वो है फास्फोरस। ठीक हो गया, ओके।
कुछ ऐसे पॉइजन्स होते हैं जो डिफरेंट मैकेनिज्म के जरिए काम करते हैं, जब डिफरेंट रूट के जरिए डालते हैं। फॉर एग्जांपल जो स्नेक वीनम है वो हाईली टॉक्सिक है जब इसको इंजेक्ट करते हैं, लेकिन जब इसको इंजेक्ट करने के बाद नीडल से इंजेक्ट करते हैं ब्लड के अंदर तो ये टॉक्सिक होता है, लेकिन जब इसको इंजेस्ट करते हैं, स्वेलो करते हैं, तब ये हार्मलेस होता है। इसी तरह कोकीन को अगर लोकल एनेस्थेटिक के फॉर्म में लेते हैं, सॉरी जब इंजेक्टेड के फॉर्म में लेते हैं तो ये लोकल एनेस्थेटिक बन जाता है, लेकिन जब इसको इंजेस्ट करते हैं तो ये डिलीरियंट और कन्वल्सेंट बन जाता है। ओके, तो इनके क्या हो गया, अल्टर हो जाते हैं, यानी इन पॉइजन्स का एक्शन ही डिफरेंट हो गया जब इनको डिफरेंट रूट से देते हैं। इसके बाद लास्ट हेडिंग है कंडीशन ऑफ द बॉडी। इसके अंदर आपने एज, स्टेट ऑफ हेल्थ और स्लीप और इंटॉक्सिकेशन को पढ़ना है। एज है, जो पॉइजन्स होते हैं वो एक्सट्रीम ऑफ एज के ऊपर ज़्यादा इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं। लाइक अगर कोई बंदा छोटा बच्चा है या ओल्ड एज है तो उसके अंदर मेटाबॉलिक डेवलपमेंट और पुअर हेल्थ की वजह से पॉइजन्स का ज़्यादा एक्सट्रीम इफेक्ट होता है। इसके बाद स्टेट ऑफ हेल्थ होता है। स्टेट ऑफ हेल्थ के अंदर अगर किसी की हेल्थ पुअर है तो वो उसको ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकेगा और पॉइजन्स के टॉक्सिक इफेक्ट ज़्यादा होती है। फॉर एग्जाम्पल थर्टी परसेंट होती है कार्बन मोनोऑक्साइड की कंसंट्रेशन ब्लड के अंदर। अगर वो बंदे के अंदर कोरोनरी हार्ट डिजीज़ है तो उसमें डेथ करवा देगी, लेकिन अगर वो हेल्थी पर्सन है तब उसमें कुछ खास नहीं कर सकेगी सिवाय हेडेक के, नोजिया, वॉमिटिंग के। कुछ केसेस के अंदर जो टॉलरेंस होती है बॉडी की वो कुछ ड्रग्स के लिए बढ़ जाती है, लाइक हिप्नोटिक्स है, ओपियाइड्स होती है मेनिया के अंदर और स्ट्रैचिनिन की होती है पैरालिसिस के अंदर। ठीक हो गया, तो ये कंडीशंस लिखी हुई है। इसके बाद है स्लीप एंड इंटॉक्सिकेशन। जो हमारी बॉडी का बीएमआर या बेजल मेटाबॉलिक रेट स्लीप के अंदर और इंटॉक्सिकेशन के अंदर काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, जिसकी वजह से किसी भी पॉइजन का एक्शन डिले हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर किसी ने सोने चला गया लेने के बाद या पर्सन इंटॉक्सिकेटेड था या स्टोमक फुल था तो इस केस में उसका एक्शन काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाएगा जब वो इंटॉक्सिकेटेड होगा या वो स्लीप वाली कंडीशन के अंदर होगा, क्योंकि दोनों के केस में बीएमआर कम होता है। तो हमने तकरीबन यहाँ तक कवर कर लिया है। Factors modifying the action of poison, इसके चार पांच सवाल आने हैं और सारे क्वेश्चंस को हमने यहाँ से कवर कर लिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये पार्ट वन वीडियो है, पार्ट टू वीडियो मैं अभी अपलोड कर देता हूँ।